आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो पर, जहां पर हम आज चर्चा करेंगे Idfc first bank की। सितंबर 17 को क्या हुआ उसका विश्लेषण करेंगे और साथ में सितंबर 18 का आपका क्या प्लान होना चाहिए वो भी बताएंगे। क्या आप लॉन्ग जा सकते हैं कि शॉर्ट जाना चाहिए, टेक्निकली क्या सेंस बन रहा है, पूरा देखते हैं। आइए चलकर देखते हैं। सबसे पहले this video is for education purpose only और हम चलकर देखते हैं आईडीएफसी बैंक का, आईडीएफसी फर्स्ट का बैंक का चार्ट। तो अगर आज का चार्ट देखें, बनी तो ग्रीन कैंडल है, पर दोस्तों कल के कंपैरिजन में प्राइस नीचे गया है। तो कल जो बंद होने का प्राइस था वो बत्तीस रुपए का था, अभी इकतीस रुपए नब्बे पैसे का है। तो हो सकता है शॉर्ट टर्म के लिए कुछ करेक्शन इसमें दिखाई दे, क्योंकि टेक्निकल सेटअप कुछ लग रहा है कि यहां से नीचे जाएगा। कैसे बोल रहे हैं बताते हैं। देखिए ओवरऑल निफ्टी का अगर कारोबार देखें तो नेगेटिव ही रहा, बैंक निफ्टी भी नेगेटिव रहा, निफ्टी भी नेगेटिव रहा, तो नीचे गिरा और कंटिन्यूअसली प्रेशर नीचे ही रहा उसके सारे दिन के लिए। तो अच्छा दिन नहीं था अगर लॉन्ग हो गया आप, पर हमारा पैसा कमाया गया है, हम निफ्टी बैंक निफ्टी में एक्टिव ट्रेड करते हैं। अब यहां पर देखें तो इसका जो सुपर ट्रेंड इंडिकेटर है वो काफी टाइम से स्टेबल है एक ग्राउंड पर, पर यहां से अगर ये नीचे आएगा तो इस बार लग रहा है कि उनतीस रुपए को ये ब्रेक करके नीचे जाने की कोशिश कर सकता है यहां से, और वेलोसिटी से आएगा इसके बाद नीचे। तो आपको थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है। अगर मैकडी का देखा जाए तो मैकडी के बेसिस पर अभी भी ये सेल है, इवन दो इसने यहां से इतना ऊंचा बाय कराया है, पर वैसे देखा जाए तो मैकडी के बेसिस में अभी भी इसका पैरामीटर सेल ही बोल रहा है दोस्तों। तो थोड़ा सावधान होकर काम कीजिएगा अगर आप लॉन्ग जाना चाहते हैं। हमारी एडवाइस लॉन्ग जाने की नहीं रहेगी फ्राइडे के दिन के लिए। Please consult your financial adviser. आप अगर टेलीग्राम चैनल पर हम कुछ एडवाइस करते हैं, आप चाहे तो वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको इंट्राडे में लाइव टिप्स मिल सके, क्योंकि सब टाइम वीडियो नहीं बना सकते तो टेलीग्राम पे डाल देते हैं। नेगेटिव है थोड़े टाइम के लिए, शॉर्ट टर्म बेसिस का जो टेक्निकल चार्ट बन रहा है वो नेगेटिव है। आप फ्राइडे को क्वांटिटी कम करके काम कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आखिरी दिन होता है हफ्ते का, थोड़े से कम वॉल्यूम रहता है, तो इसलिए आपको बेटर है कि कम अपना भी काम करें। यू कैन गो शॉर्ट, इकतीस रुपये पिचासी पैसे पर शॉर्ट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस रखिएगा इकतीस रुपया पिचानवे, सॉरी इकतीस रुपया पिचासी पे, यहाँ टाइपो एरर है दोस्तों, इसमें पीपीटी में हम बता रहे हैं आपको। इकतीस रुपया पिचासी पैसे पे आप इसको शॉर्ट कर सकते हैं। जो आपका स्टॉप लॉस रहेगा बत्तीस रुपया पैंतालीस पैसे का रहेगा। जी हाँ, बत्तीस रुपये पैंतालीस पैसे का आपका स्टॉप लॉस है। ये टाइपो है इसमें, इसको इग्नोर कीजिएगा। और हम लोग निफ्टी बैंक निफ्टी के एक्टिवली ट्रेड करते हैं, जिसके लिए आप चाहें तो सर्विस ले सकते हैं, मेल ड्रॉप कर सकते हैं। बैंकिंग सेक्टर थोड़ा भी प्रेशर में लग रहा है, जिस तरह से पिछला सितंबर सीरीज शुरू हुआ है तो आगे भी थोड़ा प्रेशर बना रहेगा बैंकिंग सेक्टर पर। Idfc first bank पर्टिकुलर में भी हो सकता है प्रेशर है। तो इसको अगर आप इसका लेवल का बात करेंगे तो जो आने वाले टाइम के लिए लेवल रहेगा वो इसका इकतीस रुपए तीस पैसे के आसपास आपको लेवल मिल जाना चाहिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। अगर हम कुछ और पैरामीटर दिखाएं इसमें तो देखिए, हम यहाँ पर अपने चैनल पर आपको बताना चाहते हैं कि हमने एजुकेशन वीडियो की एक प्लेलिस्ट बनाई है जिसको आप देख सकते हैं अपने टाइम से, और एक वीडियो की रिक्वेस्ट करेंगे top seven day trading mistakes to avoid by beginners. इसमें आपको हमारे एक्सपीरियंस से कुछ सीखने को मिलेगा, तो अच्छी बात है। अब देखिए यहाँ पर क्यों कह रहे हैं शॉर्ट जाने के लिए, अगर हाई लो बैंड का बैंड देखें तो ये ऊपर गया पर यहाँ से इसने रिजेक्ट कर दिया, आज भी अटेम्प्ट किया पर वहां से भी रिजेक्ट हुआ, तो अब आने वाले टाइम के लिए ये नीचे जाएगा, तीस रुपए नब्बे पैसे के आसपास के आसपास जाने की कोशिश करेगा। तो आप वहां पर इसका टारगेट कर सकते हैं, तीस रुपए के आसपास आप अपना इसका प्राइस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ग्रेजुअल मैनर में अपना प्रॉफिट बुक करते रहिएगा दोस्तों, ये हमारी सलाह रहेगी। आपको कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में डालिए, कोई फीडबैक है तो बताइए। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।